डिजीज पढ़ रह relação इसका राम क्या है अट से इक्वायर इम्यून का मतलब क्या होती है एक्वायरि पệnवायर्ड का मतलब होता है कि हम्ने से लिए कि हम्ने अखता है प्लिजीज से अध्र डेफिसीयंसी देफिसीयंसी नींज कमि और फिर आता है आपका चाहिए एक्वायर इ्मुन्यडेफिसीयंसी सिंड्रों उस्टों वर्ड ईस्की रहाँ जाता है एक से ज्ढ़ा डीजीज हो जाना मतलब किसी को ASE होगा तो सांस में टाइपाई भी हो सकता है सांस में और कोईशी डीजीज भी हो सकती है निमोनी अभी हो सकता है, टैंसर भी हो सकता है मतलब एक से जादा डीजीज हो जाना क्या कहलाता है सिंड्रोम आगे बासमन में दो इस दन्या हो गया अब एस जो है किस पैफोलियर की फ्रू हो जाता है